जी जीवन सुन्दर आए लाइफ इस बीटिफोर्पोर्ट तुज़द मज़द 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 मज़द। नमस्कार दोस्तों हमारे लाइफ को अगर सुन्दर बनाना है beautiful बनाना है तो यह चार शब्द life is beautiful मजज मजज़ यह कैसे काम आ सकते है मेरे एक facebook friend है जो कि government में बड़े officers है बड़े पदपर है लेकिन इतने बड़े पदपर होने के बावजीत भी उन्हेंने अपनी lifestyle को साधा simple रखा है और अपने जीवन में एक तत्वद न्यान को उतारा है और वो तत्वद न्यान इन चार शब्दों में समाया हुआ है और वो चार शब्द है life is beautiful मजज मज़ अगर इन चार शब्दों को आप अपने जीवन में उतारेंगे तो आपका जीवन भी beautiful बन जाएगा life is beautiful मजज़ मज़़ा हो जाएगा उन्होंने यह जो अपना खुद का तत्वध्यान बनाया हुआ है यह तत्वध्यान यह एक मंत्रा कहिए यह मंत्रा वो हर समय हर बार हर किसी के साथ शेयर करते है और उसका इस्तिमाल करते हैं जिससे जो आसपास की हवा है वो बदल जाती है और जीवन सभी को beautiful लगने लगता है आपने सुना ही होगा और यह सच भी है कि जैसे हम सोचते हैं जैसे हमारे विचार है जैसे हम बोलते हैं जैसे हम बात करते हैं वो ऐसे हम बन जाते हैं वैसे ही अगर हम इस चार शब्दों को हमारे जीवन में उतारेंगे तो हमारा जीवन भी ब्यूटिफुल सुन्दर होने में मदद होगी तो दोस्तों आज से हम एक काम जरूर करेंगे जहां भी हमें लगता है कि वह परस्तिती मुझे अच्छी नहीं लगती है तो यह चार शब्दों का जो मंत्र है वह सिर्फ बोलेंगे और आप देखेंगे कि आपके जीवन में बदलाव आना शुरू हो गया है जैसे कि अगर अपने पतनी के साथ आपके रिष्टे सही नहीं है या आप अपने पतनी के साथ के रिष्टे को और मजबूत बनाना चाते है तो आज से बोलना शुरू करिजिए वाइफ इस ब्यूटिफूल मजजच मजच तो आपके दुरूश्टि कोन में बदला आजाएगा अगर आप अपने ओफिस में जाते है और आपको आपका काम पसंद नहीं है तो आज से ही बोलना शुरू करजिए Office is beautiful, मजजाच मजजा और देखिए जादू, कुछ ही दिनों में आप फर्क पाएंगे हमारी जैशी दुरुष्टी है, वैसी हमें सुरुष्टी दिखती है ऐसा ही है कि हमारा दुरुष्टी कोन हमें चेंज करना है जो हमारा जीवन है, उसे हमें beautiful तरीके से देखना है और जीवन में मजजाच मजजा है यह तत्वद न्यान हमें हमारे रधह में उतरना है यहाँ पर मुझे ओशो की कही हुई एक बात याद आती है ओशो कहते हैं कि जीवन मरा हुआ नहीं है जीवन पूरी तरह जीवन्त है अगर कोई वस्तु आपको जड़त्व अगर दिखती है तो वह वस्तु जड़त्व नहीं है, वह भी जीवन्त है अगर आप उसको अपने रधह से प्रेम देंगे तो वैसा ही प्रेम उससे आपको मिलेगा तो दोस्तो इन चार शवदों में वह जड़ू है कि आप अपने घर को कहिए माइ हाउस इस ब्यूटिफूल मजजास मजजा और देखिए, यह करके देखिए आठ दिन में आठ दिन में आपको पता चलेगा कि आपके आसपास की हवा बदल गई है एक बात दोस्तों यहां खायाल रखना जरूरी है कि जीवन में हमें दूसरों को परिवर्तित नहीं करना है हमें खुद को परिवर्तित करना है अगर हम खुद को परिवर्तित करेंगे हम अपने में परिवर्तन लाएंगे को धन्यवाद और थैंक्यू कहना चाहूंगा कि इतने ब्यूटिफुल तरीके से इतने अच्छे शब्द अच्छा मंत्र उन्होंने समाज को दिया है हमें दिया है जिससे हमारा लाइफ हमारा जीवन बदल सकता है तो दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो जरूर अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए लाइक कीजिए और मेला चैनल सब्सक्राइब करना ना भोलिए धन्यवाद